हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Bhagwati Creations में बहुत बहुत स्वागत है। आज अपने इस वीडियो में हम माता रानी की dress बनाएँगे, माता रानी का लहंगा बनाएँगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे ये बुकरम का पीस ले लिया है। इस पीस की जो लंबाई रखी है वो मैंने आठ इंच रखी है और जो घेरा रखा है इसका वो पंद्रह इंच रखा है और यहाँ पे जो इसकी बेल्ट बनाई है वो मैंने चार इंच की बनाई है। ये जो हम dress बनाने वाले हैं ये एक फुट की देवी यानी बारह इंच की देवी जी के लिए बना रहे हैं। तो उसका दो ही जो दो तिहाई हिस्सा होता है यानी टू थर्ड पार्ट जो होता है उसका हम लहंगा बनाएँगे और वन थर्ड पार्ट ऊपर के लिए रहने देते हैं। तो हम यहाँ पे ये जो टू थर्ड पार्ट है उसका वो आठ इंच आ रहा है, तो उस हिसाब से हम यहाँ पे उसका लहंगा बनाएँगे। पर हम यहाँ पे इसको थोड़ा सा पॉइंट टू फाइव इंच यहाँ पे इसको हल्का सा हम यहाँ पे इसको काट देंगे। नीचे की तरफ से यहाँ पे इसको काटने के बाद अब हम इस पे अपना बेस फैब्रिक चिपका लेंगे, जो कि यहाँ पे रेड कलर का हमने लिया है। इस पे हमने ये रेड कलर का फैब्रिक चिपका लिया है। अब आप पीछे की तरफ देखिए, नीचे की तरफ यहाँ पे मैंने ये मार्जिन का कपड़ा छोड़ा है। अब मैंने देखिएगा यहाँ पे ये फोल्ड कर कर हल्का सा एक सिलाई करके यहाँ पे मैं इसको कपड़े को सिल लेती हूँ। नीचे की तरफ से यहाँ पे मैंने इसमें सिलाई कर ली है। अब हम नीचे की तरफ से यहाँ पे ये लेस लगाएँगे। ये जो लेस है इसकी जो चौड़ाई है वो ढाई इंच है, तो यहाँ से नीचे की तरफ से सवा दो इंच छोड़ते हुए हम इस लेस को लगाएँगे। हम इस लेस को इस तरीके से नहीं लगाएँगे, यहाँ पे हम प्लेट्स डालेंगे कुछ इस तरीके से। देखिएगा दोस्तों, थोड़ी सी चौड़ी चौड़ी प्लेट्स हम यहाँ पे डालेंगे। ये कुछ इस तरीके से आ जाएगी और यहाँ पे हम इस लेस को यहाँ पे इस तरीके से सिल लेंगे। नीचे की तरफ से ये देखिएगा दोस्तों, मैंने इस तरीके से यहाँ पे ये लेस लगा ली है। इस तरीके से देखिएगा, यहाँ पे मैंने इस तरीके से फोल्ड कर कर इस लेस को लगाया है। ये भी अच्छे से सेट होएगी। मैं इसको यहाँ पे इस तरीके से दबा के रखूंगी, बाद में जब ये पूरी dress बन जाएगी तो ये अच्छे से सेट हो जाएगी। तो ये इतना जो ऊपर को हो रही है इस तरीके से ऊपर को नहीं रहेगी। अब ये जो हमारा प्लेन एरिया है इसको कवर करने के लिए मैंने यहाँ पे ये नेट की पट्टी काटी है। हमारा ये जो एरिया बच रहा है ये बच रहा है साढ़े पाँच इंच का, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ये जो पट्टी काटी है ये साढ़े ग्यारह इंच चौड़ी पट्टी काटी है। इस तरीके से इसको फोल्ड करेंगे तो ये पौने छः इंच की रह जाएगी। इस पौने छः इंच चौड़ी पट्टी को हम यहाँ पर इस तरीके से लगाएँगे। यहाँ पे हम बहुत बारीक बारीक प्लेट्स भर लेंगे पहले, बहुत ही बारीक बारीक प्लेट्स भरनी है आपको यहाँ पे, और फिर इस पट्टी को हम यहाँ पे इस तरीके से लगा देंगे। ये देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे मैंने ये फ्रिल डाल ली है, बहुत बारीक बारीक मैंने यहाँ पे ये फ्रिल डाली है। इस वाली फ्रिल वाली पट्टी को मैं इस तरीके से यहाँ पर ये लगा दूँगी। ये देखिएगा आप, थोड़ा सा फूला फूला लग रहा है, पर जब हम इस प्लेट्स को, ये जो प्लेट्स डली हुई हैं, इनको जब हम सेट करेंगे तो ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाएंगी, कोई परेशानी नहीं देगी। इस तरीके से यहाँ पे बेल्ट की तरफ हम इसको अच्छे से सिल लेंगे।
इस तरीके से मैंने यहाँ पे इन प्लेट्स को यहाँ पे ऊपर कमर की तरफ़ से यहाँ पे मैंने ये जोड़ दिया और देखिएगा यहाँ पे थोड़ा सा मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ा है। अगर हम कपड़ा कम छोड़ते हैं और बाई चांस कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो यहाँ पे हमारी ड्रेस में जो फिनिशिंग है वो अच्छी नहीं आती, इसलिए मैंने थोड़ा सा कपड़ा छोड़ा है। अगर यहाँ पे हमें नीचे की तरफ़ से कपड़ा थोड़ा ज़्यादा चाहिए होगा तो यहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा और जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा वो यहाँ से कट हो जाएगा। और उसके बाद हम यहाँ पे पहले अच्छे से इसको सेट कर लेंगे और उसके बाद हम दोनों किनारों पे, इस वाले पे और इस वाले पे टिश्यू रिबन लगा लेंगे। और टिश्यू रिबन लगाने के बाद हम यहाँ पे सीधा यहाँ पे जो कमर है ना, इसमें नेफा बना लेंगे और साथ में इसमें डोरी भी डाल देंगे। यहाँ देखिएगा दोस्तों, हमारी ये जो ड्रेस है, ये बनकर तैयार हो गई है। जैसा कि आप देख रहे होंगे, नीचे की तरफ़ से तो लेस है तो ये थोड़ी सी हैवी लग रही है, पर ये जो बीच का पार्ट है, ये जो ऊपर की तरफ़ से है, ये सारा प्लेन है। यहाँ पे बस प्लेट्स प्लेट्स दिख रही है तो don't worry दोस्तों, ये हमने बहुत ही सिंपल ड्रेस बनाई है। तो इसके लिए हम यहाँ पे ना बहुत छोटे छोटे स्टोन्स लगा देंगे और इन प्लेट्स को सेट करने के लिए मैंने पहले ये टिश्यू रिबन लगाने से पहले और ये बेल्ट बनाने से पहले मैंने यहाँ पे इन प्लेट्स को सेट कर लिया था कुछ इस तरीके से, जो कि मैं बाद में खोल दूँगी, पर पहले मैं यहाँ पे स्टोन्स लगा लूँगी अच्छे से। बिल्कुल जब सेट हो जाएगा तो ये यहाँ पे जो सिलाई है इसकी मैं खोल दूँगी, क्योंकि ये सिलाई लगा हुआ ही अच्छा नहीं लग रहा है, यहाँ से फूला फूला भी आना है। तो पहले ही मैं यहाँ पे स्टोन्स लगाऊँगी। ये जो एरिया है बिल्कुल प्लेन सा जो लग रहा है, इसको छोटे छोटे स्टोन से कवर कर लेंगे, या फिर आप मल्टीपल स्टोन से भी कवर कर सकते हो, छोटे हो बड़े हो, इस तरीके से आप यहाँ पे ये जो एरिया है इसको कवर कर सकते हो, या फिर आप इसको प्लेन भी छोड़ सकते हैं। पर मैं यहाँ पे छोटे छोटे स्टोन्स लगाऊँगी। लहंगे के साथ की चोली बनाने के लिए मैंने यहाँ पे फ्यूज पेपर की पट्टी कट करी है, जिसकी जो मैंने लंबाई रखी है वो साढ़े तीन इंच रखी है और जो चौड़ाई रखी है वो मैंने यहाँ पे चार इंच रखी है। यहाँ पे मैंने इस तरीके से फोल्ड कर कर यहाँ पे गले का निशान लगाया है, जो कि डेढ़ इंच नीचे की तरफ़ से है और पौन इंच यहाँ पे, यानी आप जब खोलेंगे इसको तो ये डेढ़ इंच का पूरा निशान हो जाएगा। इस तरीके से हमने इस चोली की cutting करी है, ये फ्यूज पेपर cutting करी है। अब इस फ्यूज पेपर की पट्टी को हम अपने मेन फैब्रिक पे चिपका लेंगे। यहाँ पे मैंने कपड़ा जो है पेस्ट कर लिया है इस फ्यूज पेपर पे। इस तरीके से ये चोली आ गई है, पर हम इसको अब पूरा फिनिशिंग लुक देंगे। इसके लिए मैं यहाँ पे ये जो टिश्यू रिबन है, इसको इस तरीके से पहले ये जो शोल्डर है ना, इन दोनों जगहों पे, इस वाले शोल्डर पे भी और इस वाले शोल्डर पे भी, पहले दोनों जगहों पे मैं ये गोल्डन रिबन लगा लेती हूँ। ऊपर शोल्डर की तरफ़ से ये रिबन लगाने के बाद अब हम यहाँ पे ये जो रिबन है वो इधर की तरफ़ भी लगाएँगे इन दोनों किनारों पर। और यहाँ पे जो वी शेप दिख रही है ना आपको गला, इस पे भी लगाएँगे। पर ध्यान रखिएगा, जब हम यहाँ पे लगाएँगे ना टिश्यू रिबन यहाँ से लगाना शुरू करेंगे और यहाँ पे थोड़ा सा रिबन छोड़ देंगे, इसी तरीके से यहाँ पे करेंगे। और जब हम यहाँ पे गला बनाएँगे तो पहले थोड़ा सा टिश्यू रिबन आप फोल्ड करके सिल लीजिएगा, फिर यहाँ पे ये जो वी शेप है इस पे बनाइएगा और फिर यहाँ से थोड़ा सा रिबन छोड़ दीजिएगा।
यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, इस तरीके से मैंने यहाँ पे देखिए गला बनाया है। पहले मैंने थोड़ा सा जो रिबन है उसको सिला है, फिर उसके बाद यहाँ पे जो कमर है इस पे चिपकाया है, फिर यहाँ पे मैंने थोड़ा सा सिलकर इसको छोड़ा है बांधने के लिए। ये दोनों तरफ़ से यहाँ पे बन जाएगा। अब नीचे की तरफ़ से हम यहाँ पे बांधने के हिसाब से ये गोटा जो है ये इसको लगा देंगे। पहले यहाँ पे हम थोड़ा सा छोड़ देंगे और फिर यहाँ पे इस टॉप पे चिपकाने के बाद, इस चोली पे चिपकाने के बाद फिर यहाँ पे थोड़ा सा और छोड़ देंगे। यहाँ पे ये मैंने नीचे की तरफ़ से भी ये वाली डोरी लगा ली है। अब हम देवी जी की चुनरी बनाएँगे। चुनरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये नेट का पीस लिया है, ये पट्टी ली है। इस पट्टी की जो लंबाई रखी है वो मैंने अठारह इंच रखी है और जो इसकी चौड़ाई रखी है वो साढ़े पाँच इंच रखी है। अब पट्टी के इन दोनों किनारों पे, इन दोनों कोनों पे ये जो देखिएगा, ये वाला है और ये वाला, इन दोनों साइड पे हम ये वाली जो लेस है जो हमने लहंगे में लगाई है उसको कुछ इस तरीके से यहाँ पे लगा देंगे। चुनरी के दोनों किनारों पे मैंने ये देखिएगा लेस लगा ली है जो कि मैंने लहंगे में यूज़ करी है, वही लेस मैंने यहाँ पे लगा ली है। अब अब इस चुनरी के चारों किनारों पे मैं ये कोटा वाली लेस जो कि तिकोने में बनी हुई है, इस लेस को चुनरी के चारों तरफ़ मैं इस तरीके से यहाँ पे ये लगा लेती हूँ। इस तरीके से हम अपनी चुनरी जो है वो कंप्लीट कर लेंगे। चुनरी में चारों तरफ़ मैंने ये गोटा लेस लगा ली है, जिससे आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने हर किनारे पे मैंने ये लेस लगा ली है। इस तरीके से हमारी जो देवी जी की चुनरी है ये बनकर तैयार हो गई है दोस्तों।
यहाँ देखिएगा दोस्तों, मैंने देवी जी का लहंगा, चोली और चुनरी ये तीनों चीज़ें बनाकर तैयार कर ली है। ये जो ड्रेस बनाई है मैंने, ये एक फुट की देवी जी यानी बारह इंच की देवी जी की बनाई है, जिसमें मैंने लहंगे की लंबाई आठ इंच रखी है। अगर आपके पास एक फुट की देवी जी हैं तो आप इस नाप से देवी जी का लहंगा बना सकते हैं। इस लहंगे को मैंने ज़्यादा डेकोरेट नहीं किया है। मैं आपको अपनी पोस्ट वीडियो में, अपनी नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊँगी कि मैंने इसको डेकोरेट करके ये ड्रेस का फाइनल लुक किस तरीके से रखा है। अगर आपको कुछ आइडिया लेना हो यानी बेस बनाने का आइडिया लेना हो तो आप इस वीडियो को देखकर अपनी देवी जी का लहंगा तैयार कर सकते हैं। और कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएगा कि आपको ये देवी जी का लहंगा, ये ड्रेस कैसी लगी। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।